Hey guys, welcome to Study IAS. This is Shivam, your educator, और आज मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आ गया हूं। हमारा टॉपिक है आज की वीडियो का मिशन कर्मयोगी। इसके बारे में देखेंगे कि हमारी सरकार ने ये जो मिशन है, ये एक प्रोग्राम है जिसे लॉन्च किया गया है सभी सिविल सर्वेंट्स के लिए, तो उनके लिए एक बेहतर और अच्छे से उन्हें ट्रेनिंग दे सकें, काफी सारी जो मॉडर्नाइज फैसिलिटीज हैं वो उन्हें प्रोवाइड करवा सकें और उनकी एक एक जो ट्रेनिंग हो रही है उसका एक सही तरीके से एनालिसिस हो, मतलब कि ए टू जेड जो उनकी ट्रेनिंग में काम आती हैं चीजें, ये नहीं कि सिर्फ ट्रेनिंग ट्रेनिंग के दौरान, बल्कि जब वो लोग काम करना शुरू भी कर देते हैं उसके बाद बीच-बीच में जो उन्हें प्रोग्राम्स करवाते हैं, जो उन्हें छोटी-मोटी जो ट्रेनिंग्स देते हैं, उन्हें भी और बेहतर करने की बात कही गई है इस मिशन के अंदर। देखेंगे सभी कुछ इस मिशन से रिलेटेड एक एक बातें देखेंगे, आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि ये मिशन किस तरीके से बेनिफिशियल होगा सभी सिविल एस्पिरेंट्स के लिए और या फिर आप कह सकते हैं सिविल सर्वेंट्स के लिए। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं मिशन कर्मयोगी के बारे में। सबसे पहले न्यूज क्या थी मैं बता दूं आपको कि हमारी जो यूनियन कैबिनेट है उसने अप्रूव कर दिया है एक सिविल सर्विसेज रिफॉर्म, जो कि एक कैपेसिटिव बिल्डिंग प्रोग्राम है जिसमें हमें जो ट्रेनिंग स्टैंडर्ड है वो हार्मोनाइज किया जाएगा, मतलब कि और बेहतर किया जाएगा। साथ ही साथ जो शेयर्ड फैकल्टी हैं उन्हें बनाया जाएगा और रिसोर्सेज जो हैं उन्हें भी लाया जाएगा, जिससे कि जितने भी सेंट्रल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें ये सारी जो चीजें हैं ये करी जाएंगी और जो वहां के जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनकी ट्रेनिंग को और बेहतर किया जाएगा। ये जो मिशन कर्मयोगी है ये एक नेशनल प्रोग्राम है सिविल सर्विसेज कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए और इस प्रोग्राम के प्रोग्राम के अंदर जो बेनिफिट होगा, अगर हम माने कि सबसे सबसे ज्यादा बेनिफिट किन्हें होगा तो वो लोग हैं सिविल सर्वेंट्स, जो कि आ, आपके IAS, IPS, IFS, IRS officers हैं। सिर्फ इनको बेनिफिट नहीं होगा, इनके साथ साथ जितने भी सिविल सर्वेंट्स हैं उन सभी को होगा, लेकिन आप कह सकते हैं जो ज्यादा बेनिफिट है वो इन सभी ऑफिसर्स को होगा। तो ये एक मिशन कर्मयोगी का ब्रीफली मैंने आपको बताया कि क्या बातें हुई हैं, किन्हें किन लोगों ने उसे अप्रूव किया है। तो हमारी जो यूनियन कैबिनेट है उसने अभी इंप्रूव किया है, कल ये इंप्रूव कर दिया था। अब देखिए जो हमारे narender modi जी हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर जी, उन्होंने ट्वीट करके बताया था कि इस तरीके से एक प्रोग्राम है जो लॉन्च किया गया है सिविल सर्विसेज के लिए और आ, मतलब कल का ये न्यूज़ है, तो उसमें इन्होंने ये सारी बातें की थी, तो मैंने सोचा कि आपको उनका ट्वीट दिखा दिया जाए, तो ये उनका ट्वीट था। अब देखिए थोड़ा सा मिशन के बारे में समझते हैं, बताता हूं मैं आपको। ये जो कर्मयोगी प्रोग्राम है इसके अंदर क्या होगा कि कुछ कैपेसिटी बिल्डिंग बनाई जाएगी और जो ऑफिसर्स होते हैं उन्हें एक तो बेहतर तरीके से ट्रेनिंग दी जाएगी, साथ ही साथ जो उनका इंडियन कल्चर है, मतलब कि मॉडर्न डे वर्ल्ड के साथ साथ जो उनका इंडियन कल्चर है, जो हमारी जो संस्कृति है, उनको भी साथ में लेके जाने की बात कही गई है। मतलब कि हमें हर तरीके से जो नई दुनिया से रिलेटेड जितने भी मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए जो ट्रेनिंग में हेल्प की जा सकती है वो तो होगी होगी, साथ ही साथ इस बात पे भी ध्यान दिया जाएगा कि कहीं वो लोग अपना जो इंडियन कल्चर है उसे भूल तो नहीं रहे या फिर उनके टच में तो नहीं है। इसलिए इन दोनों ही चीजों को एक साथ लेके चलने की बात कही गई है इस मिशन के अंदर, या फिर आप कह सकते हैं इस प्रोग्राम के अंदर ये सारी बातें कही गई हैं।
अब देखिए जो मेजर जो फोकस एरिया होगा उनका वो क्या होगा, सबसे पहले कि supporting transition from rule based to role based HR management. अब देखिए रूल बेस्ड क्या है, मैं आपको बता दूं थोड़ा सा। रूल बेस्ड होता है कि जिस तरीके से लोगों को सेलेक्ट किया जाता है, जो बिल्कुल आप कह सकते हैं एक जो प्रोसेस होती है उस हिसाब से लोगों को काम दिया जाता है। अगर हम लोग बात करें रूल बेस्ड की, रोल बेस्ड की बात करें कि अगर एक आदमी किसी एक स्पेसिफिक काम में बेहतर है, वो उस काम को बहुत बढ़िया तरीके से कर सकता है, तो हम लोग उस इंसान को ही वो काम दिया जाए। अब ये काफी बढ़िया बात है। आप मान लीजिए कोई इंसान है, वो ए कोई वर्क है जिसमें को करने में काफी बेहतर है, तो उसे वो ही वर्क वही काम दिया जाएगा जिससे कि वो काम जो है वो और बेहतर किया जा सके। ऐसा नहीं होगा कि जिसको वो काम नहीं आता है उसे ट्रेनिंग दे के और उसे सिखाया जा रहा है, इसमें नहीं। लेकिन जिन लोगों को वो काम आता है, जिनका उसमें इंटरेस्ट है, या फिर आप कह सकते हैं जिनकी उसमें बैकग्राउंड रहा है उस काम में, उन्हें ही वो काम आगे दिया जाएगा और उस हिसाब से काम जो करा जाएगा। अब इसके लिए यहाँ पे एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है, उसे भी लॉन्च किया गया है, जो कि I got karmayogi digital platform है। इसके बारे में मैं आगे पूरी डिस्कस करूंगा कि किस तरीके से ये बात है। कॉन्टिन्यूअस परफॉर्मेंस एनालिसिस, मतलब कि हर मतलब बीच बीच इंटरवल्स में उनकी ट्रेनिंग के दौरान या फिर उनके आप कह सकते हैं काम करने के दौरान ही ये भी देखा जाएगा कि उनकी परफॉर्मेंस किस तरीके से है, क्या उन्हें किसी तरीके की ट्रेनिंग या किसी सेमिनार्स की कोई तरीके की मदद चाहिए, इन चीजों पर भी ध्यान दिया जाएगा जिससे कि उन वो लोग किसी भी तरीके से पीछे ना रह जाएं इस मॉडर्न डे वर्ल्ड के साथ। साथ ही साथ strategic HR management to deliver the right competences, मतलब कि एक तरीके से आप मान सकते हैं एक सही एक एफिशिएंसी उनकी बढ़ाने के लिए जितने भी बढ़िया तरीके से काम किए जा सकते हैं वो सारे काम जो हैं वो इस प्रोग्राम के दौरान किए जाएंगे और इस मिशन के अंदर वो सारे काम जो है वो करे जाएंगे। तो जो हमारे डॉक्टर जितेंद्र सिंह हैं उन्होंने ये कहा है कि जो मिशन कर्मयोगी है वो किस तरीके से एक नेशन के सर्वेंट को, एक नेशन को एक बहुत ही बढ़िया तरीके से अपनी ड्यूटी प्रोवाइड करे, उस पर ध्यान करेगा। अगर हम लोग बात करें कर्मयोगी के बारे में तो कर्मयोगी एक ऐसा इंसान होता है जो कि लोगों के हितों के हित के लिए काम करे, जो कि लोगों की भलाई के लिए काम करे और वो वो काम जो करता है वो अपने लोगों के लिए करेगा। साथ ही साथ ये जो मैकेनिज्म है ये कॉन्टिन्यूअस कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोवाइड करवाएगा। साथ ही साथ कांस्टेंट अपडेटिंग, मतलब कि जो लोग वहां पे काम कर रहे हैं उन्हें किसी तरीके से पीछे ना रहने दिया जाए, इस बात पे भी ज्यादा ध्यान दिया जाएगा। He also said that this mission would help in providing training opportunities for all, मतलब कि सभी लोगों को एक बेहतर ट्रेनिंग देने में मदद करेगा हमारा ये वाला मिशन, या फिर आप कह सकते हैं ये प्रोग्राम जो है। ये सारी बातें कही गई थी डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा। अब आई गॉट जो वहां पे मैंने बात की थी तो उसके बारे में देखते हैं कि आखिर ये प्लेटफॉर्म है कैसा। तो ये प्लेटफॉर्म पहले ही निकाल दिया गया है, मतलब कि ऐसा नहीं है कि इसी मिशन के दौरान निकाला गया था, लेकिन इससे पहले भी ये प्लेटफॉर्म आ गया है जिसका फुल फॉर्म है इंटीग्रेटेड गवर्नमेंट ऑनलाइन ट्रेनिंग। मतलब कि ऑनलाइन ट्रेनिंग देने के लिए ये एक जो आप कह सकते हैं प्रोग्राम था, ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, उसे लॉन्च किया गया था। और लॉन्च किसने किया था?
ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट मिनिस्ट्री, जो आप कह सकते हैं दीक्षा प्लेटफॉर्म है उसके द्वारा। साथ ही साथ ये जो प्लेटफॉर्म था ये मतलब कि कोविड नाइनटीन द्वारा जो पेंडेमिक था उस टाइम पे ये लॉन्च किया गया था, हमारी होम मिनिस्ट्री के मतलब अंतर्गत ये आता है, जहां पे ये देखा गया था कि लोगों को जो ट्रेनिंग चाहिए वो उन्हें ऑनलाइन मिल जाए और किसी तरीके की उन्हें दिक्कत ना हो। अब लास्ट में जाते जाते आपको बता दूं कि एसपीवी मतलब स्पेशल पर्पस व्हीकल, उनके फंक्शंस और रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। जो मेन फोकस रहेगा वो यहां पे रहेगा कि वोकल फॉर लोकल, मतलब कि इंडियन प्लेटफॉर्म ही यूज किया जाए, जो भी चीजें हों वो हमारी इंडियन से ही रिलेटेड हों। Design, implement and manage digital platform, साथ ही साथ create buy and curate content, साथ ही साथ वो मैनेज और डिलीवर करें हमारे जो इंडिपेंडेंट असेसमेंट्स हैं उनको, और टेलीमेट्री डाटा बेस्ड स्कोरिंग हो, मॉनिटर इवैल्यूएशन, मतलब कि हर तरीके से हमारे जो सिविल सर्वेंट्स हैं उन पे नजर, उनकी एक एक बात को देखा जाए और उन्हें और बेहतर करने में मदद हो। तो फीडबैक असेसमेंट भी है जहां पे लोगों को दिखाया जाएगा, बताया जाएगा कि क्या उनकी परफॉर्मेंस रही है या फिर किस तरीके की वो लोग और ज्यादा फीडबैक चाहते, मतलब वो और क्या इंप्रूवमेंट चाहते हैं। तो हर चीज पे ध्यान दिया जाएगा इस प्रोग्राम के अंदर। तो दोस्तों यही थी मेरी पूरी आज की वीडियो। आई होप कि इस वीडियो से आपने काफी कुछ सीखा होगा और आपको काफी कुछ समझ में भी आया होगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।